3 से एक पर भापने दी बाबार दी एक्स भान करने implicitly तो यह आपको function के बने तो इनों साट पर दी बाबार दी एक्स लिया x स्कौाइर का ड़र भाधिट व 2x y स्कौाइर का 2y दी बाबार दी एक्स ठीकिके और इसका 0 आ गया इसको यहां रहने दे, इसको दूसी शाट पे ले जाए, पिर जाएगा माइनस 2x और 2y से डिवाट का दे, पिर दो कैंसल तो यह है अंचला आगा है। Simplicitly x cube का y cube का दिवाई बाद dx, इसमें product प्रूल लगेगा, 3 times x का derivative लिया, y square as it is आगया, फिर 3, x as it is y का derivative 2y और फिर dy by dx, जब multiply आजाएंगे तो आपके पास दिया जाएगा, dy by dx as it is आगया, अब इसको इस तरफ लेके जाएं और इसको इस तरफ लेके हैं, तो यह बन जाएगा आपका 3y square dy by dx, और जब इस तरफ जाएगा, इसको जब हम इस तरफ लेके हैंगे, आपके बन जाएगा, 3y square minus 3x square, अब इसमें सेगर हम dy by dx common लेने, तो क्या चीज़ बचेगी, यह बन जाएगा, इसको dy by dx, 3y square minus 6xy is equal to 3y square minus 3x square, और यह multiply हो जाएगा, बस्तर हो जाएगा, तो यह हमारे पास आजाएगा, और इसमें से देखे, उपर वाले में 3 common है, तो सबका 3 cancel हो जाएगा, आपके पास यह चीज़ा होगा, यह होगा, और में again differentiate किया, दोनों से, with respect to x, product rule लगाया है, इसके पर भी product rule लगाया है, यह होगा, dx, इसका 1 आ गया, और इसका 0 आ गया, दोनों में से, dy by dx में से, dy by dx common लिया, तो यह बच किया, इस वाले में से यह बच किया, और बाके सब terms को में दूसरी जाट के ले गया, अब इस दूसरी, यह multiply रहा है, दूसरी से पर जाकर divide हो जाएगा, यह आपका derivative हो जाएगा, तो यह आपका derivative हो जाएगा, अगया, दोनों से पर differentiate किया, product rule लगाया, इसके पर भी product rule लगाया, इसका derivative 1 आ गया, इसका 0, अगया जहाँ पर डिगा पर dx है, वो common ले लिया, तो यह बच किया, बाकी सारे टम इसको दूसरी सेट पर ले गए, और इसको दूसरी सेट पर लाट पर divide कर दिया, अगया, दोनों सेट किया, इसको root नीचे है, अब इसका derivative x power minus 1 over 2 actually, y power minus 1 over 2, इसका derivative ले power front पी आ जाएगा, यह power मैसे एक minus कर देंगे, तो यह minus 3 over 2 आ जाएगा, तो नीचे जाएगा, तो plus 3 over 2 हो जाएगा, इसका derivative minus 1 over 2, ठीक है, उसके बाद power में से एक minus कर देंगे, फिर minus 3 over 2 हो जाएगा, नीचे जाके positive 3 over 2 हो जाएगा, तो फिर हम inside राने का derivative लेते हैं, चुंकि एक x के inside का derivative 1 हाता, इसलिए हो लिखते नहीं है, लेकिन y का 1 नहीं हात इसलिए मैं यहाँ पहले दिए है, और ही as it is आगा, अब dy by dx को यहाँ रहे जाएगा, इसको दूसरी चाट का लेकि जाएगा, इसके जब दूसरी चाट का लेकि जाएगे, तो यह क्या बन जाएगा, 2 minus 2, यह बन जाएगा plus, यहाँ minus हो रहा हो तो यहाँ क्या plus हो जाएग 2 by 3 or 2, यह minus रहा जाएगा, यह बना minus जब दर multiply जाएगा, तो यह minus हो जाएगा, 2, 2 के सब cancel आपका लेकि चीज रहा जाएगा, एट में अगें derivative लिया, push and rule लगाया, ठीके, dy by dx यहाँ पर रहा गया, ठीके, इसको इस तरफ लेके जाएगे, और dy by dx के 2x से डिवाइड कर द दिया, तो 2x से डिवाइड कर दिया, यहाँ पर भी 2 था, यहाँ पर भी 2 था, इनको common लिया, तो इसके साथ cancel हो जाता है, तो इस सिंप्लिफिकेशन है, I hope you can do that, इसमें अगें differentiate के है, दोना साइट पर, sine का derivative का होता है, cause, और फिर इंसाइट यह है, function x का y स्कार, तो उसका का derivative 1, अब इसको 1 से इसको इदर लें, ठीक है, साथ में यह भी multiply होगा, यह इसके साथ multiply हो जाएगा, और इस तरफ आजाएगा, यह बन गया 1 minus, और यह इसके साथ में multiply होगा, और यह इसके साथ मुल्टिप्लाई होगा, और दिवाइगा यहाँ पर रह जाएगा, तो जब cause का derivative minus sign, और इंसाइट का product tool अप्लाई किया, और यह का derivative डिवाइगा, अब यहाँ डिवाइगा इसको multiply के इसके साथ भी, इसके साथ भी, इस तरफ पिछले वरे question में भी ही का कर रहा था, इसमें, आप अब अगर डिवाइगा, यहां रहने दे इस वाले को मैंदर लेया त अब इसके साथ, इसमें से कर रहा हाँपिर इसमें से कामना लेया, क्यां के रहाँगा, इसमें से कामना लेया, के वाजाएगा, 1, 2xy, sin x y square plus 1 d y by dx और इस तरह यह रह जाएगा ठीक है तो इसका आप ऐसे भी कह सकते हैं कि इस तरह यह लिखा हुआ है इसका आप इदर लेंगे तो यह minus हो जाएगा यह हो जाएगा तो plus हो गया और इसमें से minus common लेंगे तो यह बन जाएगा यह और वो यह minus यहाँ वाला minus है यहाँ पर लिंग दिया है तो यह simplification है 10 cube परसंद 11 में यह 10 whole to the power 3 होता है power front पे आगया power में से एक minus हो गया फिर 10 का derivative inside का हो क्या है secant square फिर secant square के अंदर जो function है उसका derivative product rule से किया और इसका 9 गया है अब again जहां जहां D Y by D x है ठेक है उनको रहना दे बाकियों को दूसरी साट पर ले किया ठेक है इसमें से D Y by D x common ले ले और बाकिसद को दूसरी साट पर कर दे ते गेंग दे सिंप्लिकेशन, अचा, question 12 में आपने क्या किया, किया किया, किया किया किया, इसको पर सेंपल डेरवेटर अप्लाई की, ठीक है, और इसको मजीद सिंप्लिफाई करें, तो जब इस चीज को दूसरी सेट कर लेके जाए, तो यह जाएगा, आप 1 प्लस सीकेंट y होल स्कुएर, यहां से निकल जाएगा, अब इसमें देकर d y by dx किसमें भी है, इसमें भी है, ठीक है, और इसको भी इस तरफ लें, अब जहां एक, दो और तीन, तीन जगों के d y by dx है, वो common ले ले, जो चीज़े बच जाती है, इसके अंदर d y by dx नहीं है, वो इसको जब आ ठीक है, वो आपके पास, यह आ जाएगा, ठीक, इसके अंदर नहीं है, तो यहां पर q भी आएगा, वो फिर आगे नीचे cancellation हो जाएगी, अब इसमें से जब आप डिवाब डिवाब डिक्स कामन लेते हैं, आपके पास बचेगा, और y cube, यह वाला, इसमें से क्या बचेगा माइनस 3, माइनस 3x, सरी है, यह माइनस हैगा पारे, xy, xy cube, c contain, और इस वाले में से क्या हैगा, 1 plus sec, 3x, y square, जेकें, इन सब में y square है, और रूप है, y cube है, इसमें cube नहीं है, इसलिए square को इसके साथ काड़ देते हैं, इसके square को इसके साथ, और इसके square को इसके साथ, आपके पास, आखिर में यह चीज़ बचाती है, ठीक है, इसको माइनस से multiply किया है, बब माइनस से multiply करेंगे, तो यह positive हो जाएगा, यह negative यह positive हो जाएगा, और यह negative हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर negative हो जाएगा,